हेलो दोस्तों, आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों को एक ऐसे इनकम स्कीम के बारे में बताने वाला हूं जहां से आप लोग मंथली इनकम कर सकते हैं। आपको मंथली इनकम होगा दोस्तों, और ये ट्रस्टेड बॉडी है, गवर्नमेंट बॉडी है दोस्तों। ये पोस्ट ऑफिस का ये स्कीम है जहां पे आप लोग अपने लिए मंथली इनकम जनरेट कर सकते हैं। जो भी आपको यहाँ पे इंटरेस्ट मिलेगा दोस्तों वो आपके सीधे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा, यानी कि मंथली इनकम बेसिस पे आप लोगों को जो भी इंटरेस्ट यहाँ पे आएगा वो आपको पे कर दिया जाएगा। इसका नाम है दोस्तों post office monthly income scheme, ठीक है। और इसमें आप लोगों को क्या करना पड़ता है, अपना पैसा इन्वेस्ट करना पड़ता है और उसके बेसिस पे जो भी इंटरेस्ट आएगा, जो भी इंटरेस्ट रेट है उसके बेसिस पे जो भी इंटरेस्ट आएगा वो आपको मंथली बेसिस पे पे किया जाएगा, ठीक है। और ये बहुत ही अच्छा स्कीम है दोस्तों उन लोगों के लिए जो कि अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं और रिस्क फ्री करना चाहते हैं, कोई रिस्क नहीं लेना चाहते हैं और वहां से फिक्स इनकम लेना चाहते हैं कि मंथली आपको थोड़ा बहुत इनकम होते रहे और पैसा भी आपका सेव होते रहे, ठीक है। तो उस बेसिस पे आप लोगों को मंथली इनकम हो सकता है। तो आज के इस वीडियो में post office monthly income scheme के बारे में डिटेल से जानेंगे। साथ में दोस्तों आप लोगों को मंथली इनकम स्कीम के बारे में और भी कुछ बताने वाला हूं, जैसे कि इन्वेस्टमेंट आपको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, मैक्सिमम कितना कर सकते हैं, मिनिमम कितना पैसा हमें जमा करना होगा, और अगर हम पाँच साल के पहले पैसा निकालना चाह रहे हैं तो क्या पेनल्टी लगेगा, ये भी बताने वाला हूं। साथ में आप लोगों को करंट इंटरेस्ट रेट क्या है, अभी क्या इंटरेस्ट रेट चल रहा है वो भी बताने वाला हूं। साथ में दोस्तों टैक्स बेनिफिट मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा ये भी मैं आप लोगों को डिटेल से बताने वाला हूं, ठीक है। और सबसे खास बात ये बताने वाला हूं दोस्तों कि कितना पैसा जमा करेंगे तो आपको मंथली कितना पैसा मिलेगा, ये सब आज के इस वीडियो में डिटेल से मैंने कवर किया है। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट प्लान के बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं, आप भी post office monthly income scheme के बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। बहुत ही ज़्यादा यूजफुल वीडियो होने वाला है आप सभी लोगों के लिए। वीडियो को छोड़ के मत जाइएगा, स्किप भी मत कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ आप लोगों को। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपने स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि ये post office monthly income scheme है और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों get monthly income from your investment, यानी कि आप अपने इन्वेस्टमेंट से यहाँ पे मंथली इनकम पा सकते हैं। और ये जो है दोस्तों वो रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट होता है, रिस्क फ्री स्कीम है और इसमें फिक्स्ड इनकम आपको गारंटीड मिल ही जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों कि यहाँ पे आप लोगों को कौन कौन इस स्कीम में ओपन कर सकता है या फिर अकाउंट ओपन कर सकता है। यहाँ पे तो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है कि any Indian resident individual can open an account, ठीक है, यानी कि कोई भी इंडियन जो रेसिडेंट है वो ओपन कर सकता है। या फिर उसके बाद दिया गया दोस्तों कि कोई एनआरआई या फिर HUF are not allowed, यानी कि एनआरआई वगैरह ये अलाउड नहीं है, ओपन नहीं कर सकते, यानी कि इंडियन ही इसे ओपन कर सकते हैं। उसके बाद दिया गया है कि ज्वाइंट अकाउंट अगर आपको ओपन करना है तो थ्री एडल्ट्स मिलके ज्वाइंट अकाउंट ओपन कर सकता है, यानी कि तीन लोग मिलके या फिर दो लोग मिलके ज्वाइंट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। मैक्सिमम थ्री एडल्ट्स यहाँ पे ऐड हो सकता है। उसके बाद अगर यहाँ पे कोई गार्जियन ये चाहता है कि माइनर के बिहाफ में, यानी कि बच्चों के बिहाफ में अगर वो आ, इस स्कीम के तहत अकाउंट ओपन करे तो वो भी आप कर सकते हैं दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। और ये अगर माइनर अगर 10 साल से ज्यादा है तो वो अपने नाम से इसे ओपन कर सकता है और उसको चला भी सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि post office monthly income scheme account जो होता है उसमें डिपॉजिट लिमिट कितना है। डिपॉजिट लिमिट जो है दोस्तों वो कितना है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। डिपॉजिट लिमिट यहाँ पे मिनिमम रिक्वायर्ड यहाँ पे जो दिया गया है दोस्तों वो एक हजार रुपए दिया गया है। मिनिमम यहाँ पे आपको एक हजार रुपए इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा और वहां से जो भी इनकम होगा वो आपको मिल जाएगा। लेकिन मैक्सिमम डिपॉजिट यहाँ पे लिमिट देख सकते हैं दोस्तों, सिंगल अकाउंट अगर है तो साढ़े चार लाख रुपए आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और अगर ज्वाइंट अकाउंट है तो नौ लाख रुपए यहाँ पे आप यहाँ पे ज्वाइंट अकाउंट में रख सकते हैं, यानी कि मैक्सिमम, इससे ज्यादा नहीं रख सकते हैं। और यहाँ पे नोट में लिखा गया दोस्तों कि in case of joint account all holders have equal share in the investment, यानी कि अगर ज्वाइंट अकाउंट होता है तो मैक्सिमम तो वहां पे तीन आदमी रहेगा। तो अगर तीन आदमी अगर वहां पे ज्वाइंट अकाउंट ओपन करता है, नौ लाख रुपए मैक्सिमम यहाँ पे डिपॉजिट करता है तो तीन तीन लाख, यानी कि इक्वल शेयर ही होगा, किसी का ज्यादा कम नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद अगला जो यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों ये है कि करंट इंटरेस्ट रेट क्या है। Post office monthly income scheme account जो है उसमें इंटरेस्ट क्या हमें मिलेगा, कितना इनकम होगा, कि, किस किस बेसिस पे होगा। तो दोस्तों ये जो इंटरेस्ट रेट है ना वो हर साल या फिर हर तिमाही हर छह महीने में ये बदलते रहता है, ये फिक्स नहीं होता है। लेकिन ना पिछले एक साल से ये इंटरेस्ट जो है 6.6% पर एनम के वाला ये दोस्तों ये फिक्स ही है, ठीक है, और ये अभी एक साल से बदल नहीं रहा है। तो यहाँ पे मैं बता देना चाहता हूँ कि करंट इंटरेस्ट रेट जो है दोस्तों वो 6.6% पर एनम है, ठीक है, और ये मंथली आपको मिलेगा, मंथली बेसिस पे आपको दिया जाएगा टिल द मैच्योरिटी, यानी कि मैच्योरिटी तक आपको हर महीने इस बेसिस पे आपको दिया जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों नोट में लिखा गया है कि जो इंटरेस्ट रेट है वो फिक्स किया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से, एवरी क्वार्टर में किया जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों कि जो भी पैसा हम यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे, जो भी फंड यहाँ पे डिपॉजिट करेंगे, उस पे जो हमें इंटरेस्ट मिलेगा या फिर जो भी हमें मंथली इनकम होगा वो हम कैसे विड्रॉ करेंगे, उसे हम कैसे निकालेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों आपको जो भी इंटरेस्ट मिलेगा ना वो क्रेडिट हो जाएगा सेम स्कीम अकाउंट में। अगर आप ये चाहते हैं कि आपको पैसा नहीं निकालना है, जो भी आपका इनकम हो रहा है वो उसी अकाउंट में जाके ऐड हो जाएगा तो ऐड हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो इंटरेस्ट वहां पे जाके ऐड हो रहा है हर मंथ, उस पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलेगा दोस्तों, उससे बेटर है कि आप उसे निकाल लीजिए। पहला यहाँ पे ऑप्शन ये है। दूसरा जो ऑप्शन है दोस्तों ये है कि पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट, अगर आपके पास पोस्ट ऑफिस में सेविंग अकाउंट ओपन किया आपने तो उस अकाउंट में भी आप इसे ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है मंथली इनकम। या फिर अगर आप बैंक अकाउंट में लेना चाहते हैं, कोई अदर बैंक अकाउंट में इसे आप लेना चाहते हैं, तो वहां पे आप लोगों को ईसीएस एक फॉर्म आता है, वो आपको फिल करके सबमिट करना होगा अपना, उसमें बैंक डिटेल वगैरह देना पड़ता है। उसके बाद जो भी आपका बैंक अकाउंट है ना उस पर ये मंथली इनकम क्रेडिट कर दिया जाएगा, जो भी इंटरेस्ट यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से अपने पैसे को मंथली इनकम जो मिलेगा आपको उसे आप पा सकते हैं, या फिर वहां जाके आप पोस्ट ऑफिस में जाके भी इसे ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं कुछ अदर डिटेल्स के बारे में जो इस स्कीम के तहत जानना बहुत ही जरूरी है। यहाँ पे लिखा गया है दोस्तों कि जो ये अकाउंट है वो ट्रांसफरेबल है, यानी कि एक पोस्ट ऑफिस से दूसरे पोस्ट ऑफिस में आप इसे ट्रांसफर कर सकते हैं इजिली।
यहाँ पे लिखा गया है दोस्तों कि आप इसे कैश या फिर चेक के साथ भी ओपन कर सकते हैं, लेकिन अगर आप चेक या फिर देते हैं तो जिस डेट में आप यहाँ पे चेक दिए हैं वो डेट यहाँ पे नहीं होगा। जब चेक को क्लियर किया जाएगा यानी कि क्लियरेंस डेट जो होगा वही हो जाएगा आपका डिपॉजिट डेट, ठीक है। जिस डेट में आपने चेक दिया वो डेट वहां पे डिपॉजिट नहीं होगा, जब चेक को क्लियर किया जाएगा उस क्लियरेंस डेट को वहां पे डिपॉजिट डेट के हिसाब से लिखा जाएगा। और यहाँ पे लिखा गया है दोस्तों कि any number of accounts can be opened subjected to maximum deposit limit, यानी कि अगर आप दो तीन अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो करा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैक्सिमम डिपॉजिट लिमिट वही रहेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं after completing eight years minor account shall shall be converted to adult account. 18 साल से पहले अगर आप अकाउंट ओपन करा लेते हैं तो जब कंप्लीट हो जाएगा 18 साल तो आपका कन्वर्ट कर दिया जाएगा एडल्ट अकाउंट में। उसके बाद यहाँ पे एक और ऑप्शन यहाँ पे दिया गया दोस्तों कि there is no loan facility business, यहाँ पे लोन का कोई भी प्रावधान नहीं रखा गया है। जनरली जो पोस्ट ऑफिस का स्कीम होता है दोस्तों वहाँ पे लोन का भी प्रावधान रखा जाता है, लेकिन यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि लॉक इन पीरियड कितना होता है इस अकाउंट ओपनिंग में, यानी कि अगर हम इस स्कीम के तहत अपने पैसे को इन्वेस्ट करते हैं तो मिनिमम हमें कितना दिन के लिए करना पड़ेगा, कितना दिन पैसा को हमें लॉक रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को you should invest money in this scheme for the period of five years, यानी कि पांच साल के लिए आप लोगों को अपने पैसे को यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके रखना पड़ेगा, या आप बाद में इसे एक्सटेंड भी कर सकते हैं, लेकिन आप पहले भी विड्रॉ कर सकते हैं, आगे बात करेंगे, लेकिन इसके बाद भी आप इसे एक्सटेंड कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा गया है कि you can withdraw before the maturity also with the some charges, यानी कि अगर आप प्री मैच्योर आप विड्रॉ करना चाहते हैं अपने पैसे को तो कुछ चार्ज काटा जाएगा, डिडक्शन होगा, उसके बाद आपको आपका जो भी डिपॉजिट है वो मिल जाएगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पे पांच साल के लिए आपको अपना पैसे को इन्वेस्टमेंट करके रखना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों premature closure of the post office MIS account, ठीक है, यानी कि प्री मैच्योर क्लोजर, यानी कि हमें पांच साल कंप्लीट नहीं हुआ है और हम इस अकाउंट को जो भी है उसे क्लोज करना चाहते हैं और अपने पैसे को निकालना चाहते हैं तो कितना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बताया कि पांच साल का जो है वो लॉक इन पीरियड होता है, ठीक है, और उसके बाद आप विड्रॉ भी कर सकते हैं या फिर री इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप प्री मैच्योर क्लोजर क्लोजर चाहते हैं दोस्तों तो यहाँ पे देख सकते हैं withdraw the deposit within one year, यानी कि अगर आप एक साल के तहत अपने पैसे को निकालना चाहते हैं तो अलाउड नहीं है, यानी कि not allowed, ठीक है। और अगर आप एक से तीन ईयर में अपने पैसे को निकालना चाहते हैं दोस्तों तो दो percent of the principal will be deducted and remaining amount will be paid, यानी कि जो भी आपका प्रिंसिपल अमाउंट है ना उसका दो परसेंट आपका काटा जाएगा और जो भी रेस्ट बचेगा उसे आपको रिटर्न कर दिया जाएगा। और अगर वही आप तीन साल से और पांच साल के बीच में अगर आप पैसा निकालना चाहते हैं दोस्तों तो एक percent of the principal amount कटेगा। तो जो प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि जो भी आपका इन्वेस्टमेंट रहेगा ना, पांच लाख या फिर चार लाख या फिर दो लाख या फिर एक लाख, उसका एक परसेंट आपको कट जाएगा और जो भी बचेगा वो हो जाएगा। और यहाँ पे ये एक नोट दिया गया है दोस्तों कि if account holder dies before maturity account may be closed and amount will be refunded to the nominee या फिर लीगल हायर्स जो है उसको इंटरेस्ट के साथ सारा अमाउंट उसको दे दिया जाएगा अगर किसी का मृत्यु हो जाता है पांच साल के दौरान, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम जान लेते हैं कि मंथली इनकम कितना हो सकता है। सबसे जो खास बात है ना दोस्तों यही है कि हम कितना पैसा लगाएंगे तो हमें कितना पैसा मिलेगा। यही सबसे इस स्कीम का सबसे खास बात यही है दोस्तों कि कितना इनकम, मुझे अगर पाँच हज़ार या फिर दस हज़ार मुझे इनकम चाहिए हर मंथ तो मुझे कितना पैसा डालना होगा, या फिर मैंने एक लाख रुपए वहां पे डाला है तो मुझे कितना इनकम होगा, ये आपके लिए जानना बहुत ही जरूरी है दोस्तों। तो एक एग्जाम्पल के तहत मैं आप लोगों को समझा देता हूं कि interest rate, current interest rate जान लेना है, क्योंकि ये कभी बदलता नहीं है दोस्तों। करंट इंटरेस्ट रेट मान लेते हैं आठ परसेंट का अगर होता है तो आप हमेशा पांच साल तक आपको आठ परसेंट के हिसाब से ही मिलेगा। अगर मान लेते हैं एक दो साल बाद जाके गवर्नमेंट उसे कम कर या फिर ज्यादा कर देती है, फिर भी आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। जो करंट इंटरेस्ट रेट है, जिस टाइम आपने ओपन कराया है अकाउंट, उस समय जो भी इंटरेस्ट रेट चलेगा उसी के बेसिस पे आपको पांच साल तक पे किया जाएगा। तो फिलहाल करंट रेट जो होता है दोस्तों इंटरेस्ट रेट, वो six point six percent per annum है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैंने एक यहाँ पे टेबल बना दिया, यहाँ पे देख सकते हैं इन्वेस्टेड इन्वेस्टेड अमाउंट यहाँ पे मैंने दिया है, फिर इंटरेस्ट पर मंथ दिया है, फिर total interest in five year दिया है और मैच्योरिटी में कितना मिलेगा वो मैंने यहाँ पे टेबल में दिया है। तो मान लेते हैं दोस्तों यहाँ पे आप लोग एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसका जो पर मंथ का बनेगा ना दोस्तों वो पांच सौ पचास रुपए बनेगा। यानी कि अगर आप एक लाख रुपए यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे दोस्तों तो आपको मंथली पांच सौ पचास रुपए दिया जाएगा और total interest in five year thirty three thousand, यानी कि तैंतीस हजार रुपए आपको पांच साल में यहाँ पे यहाँ से इनकम होगा दोस्तों, जो कि आपको पाँच सौ पचास रुपए करके हर मंथ दे दिया जाएगा। और मैच्योरिटी में भी आपको एक लाख ही मिलेगा, क्योंकि जो भी आपका प्रिंसिपल अमाउंट होता है ना दोस्तों वो आपको चेंज नहीं होता है, क्योंकि जो भी इंटरेस्ट आपको मिल रहा है वो तो आपको पे कर दिया जा रहा है, तो जो पैसा आपने दिया था वही पैसा आपको पांच साल बाद मिल जाएगा। यहाँ पे दो, दूसरा एग्जांपल देख सकते हैं, दो लाख अगर यहाँ पे इन्वेस्ट इन्वेस्ट करते हैं दोस्तों तो ग्यारह सौ रुपये यानी कि one thousand one hundred rupees यहाँ पे आपको पर मंथ पे किया जाएगा, यानी कि इंटरेस्ट इतना ही आएगा। उसके बाद अगला एग्जांपल ले लेते हैं दोस्तों यहाँ पे साढ़े चार लाख रुपए का। अगर कोई भी बंदा साढ़े चार लाख रुपए यहाँ पे इन्वेस्ट कर देता है तो उसे चौबीस सौ पचहत्तर रुपए हर महीने पेमेंट आएगा, जो कि मंथली बेसिस पे आपको चौबीस सौ पचहत्तर रुपए दिया जाएगा। और टोटल जो यहाँ पे होगा दोस्तों वो होगा one lakh forty eight thousand five hundred total पांच साल में इंटरेस्ट आपको बनेगा, जो कि आपको चौबीस सौ पचहत्तर हर महीने देके पांच साल में आपको कंप्लीट कर दिया जाएगा। और इन्वेस्टमेंट जो भी आपका डिपॉजिट होगा वो डिपॉजिट आपको बाद पांच साल बाद में मिल जाएगा। यानी कि यहाँ पे आप लोगों को एक यहाँ पे पता चल गया होगा कि कितना इन्वेस्टमेंट करने से हमें कितना मंथली इनकम होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो मेन आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ कैलकुलेशन, कि हम ये कैसे जानेंगे कि एक लाख रुपए का आपको 550 मिल रहा है, वो कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो उसके लिए भी मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे बहुत ही सरल तरीके से मैंने यहाँ पे समझा दिया है। देख सकते हैं यहाँ पे how to calculate monthly income in MIS scheme, यानी कि जो ये स्कीम के बारे में बता रहा हूँ उसमें हम कितना कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम मान लेते हैं कि डिपॉजिट जो किया गया है अमाउंट वो चार लाख रुपए किया गया है। आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं चार लाख रुपए इन्वेस्टमेंट यहाँ पे किया गया है। और जो करंट ये इंटरेस्ट रेट है दोस्तों वो यहाँ पे सिक्स सिक्स पॉइंट सिक्स है।
तो टोटल इनकम कितना हो रहा है वो देख रहे हैं, ठीक है, यानी कि टोटल मंथली इनकम जो होगा मेरा एक साल का वो पहले कितना होगा वो निकाल लेते हैं। तो 4 लाख को मल्टीप्लाई कर देते हैं 0.066 से, यानी कि सिक्स, सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट जो होता है वो जब कैलकुलेट करेंगे तो आपका आ जाएगा कि 26,400 यहाँ पे आ जाएगा 12 महीने का। जब आप कैलकुलेट करेंगे इस बेसिस पे तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं 26,400 आ जाएगा, ठीक है, 12 महीने का। और पर मंथ में हमें करना होगा तो क्या करना होगा, जो भी ये अमाउंट आता है 12 महीने का उसे हमें डिवाइड कर देना है 12 से, यानी 12 से, तो एक महीने का निकल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं छब्बीस हजार चार सौ को डिवाइड किए हैं 12 से, तो हमें यहाँ पे मिल गया है कि बाईस सौ रुपए आपको पर मंथ पे किया जाएगा। यहाँ पे आपको क्लियरली ये विजिबल हो जाएगा दोस्तों कि पर मंथ आपको कितना होगा। तो आप ये माइंड में ला सकते हैं कि हमें कितना इन्वेस्टमेंट करने पे, कितना पैसा डिपॉजिट करने पे हमें कितना मंथली इनकम होगा, वो कैलकुलेट यहाँ से आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। इसका आपको फॉर्मूला मैं स्क्रीन पे कहीं पे लिख दूंगा तो आप बड़ी इजीली से वहां पे आप कैलकुलेट कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि यहाँ पे टैक्स बेनिफिट हमें मिलता है कि नहीं। सबसे जो जरूरी यही है दोस्तों कि यहाँ पे टैक्स बेनिफिट हमें मिलेगा कि नहीं मिलेगा, भारतीय डाक का जो ये स्कीम है उसमें हमें टैक्स बेनिफिट मिलता है कि नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बता देना चाहता हूँ कि कोई भी टीडीएस डिडक्शन यहाँ पे आपके लिए नहीं किया जाएगा। और जो एटीसी का जो बेनिफिट हमें मिलता है, एटीसी के तहत जो डिडक्शन हमें यहाँ पे बेनिफिट मिलता है दोस्तों, वो यहाँ पे आप लोगों को प्रोवाइड नहीं किया जाता है। और जो इंटरेस्ट हमें यहाँ पे मिल रहा है ना, जो भी इंटरेस्ट यहाँ से हमें मिलेगा, जो भी इनकम होगा, तो अगर उस इनकम के आने के बाद, इनकम होने के बाद आप टैक्स स्लैब में आ जाते हैं, यानी कि आपका ढाई लाख से ज़्यादा इनकम हो जाता है दोस्तों, तो आपको टैक्स पे करना होगा। लेकिन पाँच लाख इनकम तक का तो कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ता है, यानी कि जीरो टैक्स होता है। तो अगर आपका पाँच लाख से ज़्यादा इनकम हो जाता है तो आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। तो दोस्तों अभी अभी मैंने आप लोगों को post office monthly income scheme के बारे में डिटेल से बता दिया है कि ये टैक्स फ्री होता है कि नहीं होता है, ये रिस्क फ्री होता है कि नहीं होता है, कौन कौन ओपन कर सकता है, इसका इंटरेस्ट रेट क्या होता है, हम कितना पैसा जमा करेंगे, हमें कितना पैसा रिटर्न मंथली मिलेगा, ये सब मैंने आप लोगों को पूरी डिटेल से बता दिया है। I hope अभी अभी जो मैंने आप लोगों को बताया दोस्तों उससे आप लोगों का सारा कुछ डाउट क्लियर हो जाना चाहिए। लेकिन अभी भी अगर आपके माइंड में कोई भी डाउट है ना तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मेरे से इंस्टा पे, फेसबुक पे आप मेरे से जुड़ सकते हैं और वहां पे अपना सवाल मेरे से पूछ सकते हैं। मैं आप लोगों को डेफिनेटली आप लोगों को मदद करूंगा, जो भी मुझसे बनेगा दोस्तों मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। नीचे कमेंट भी कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आप लोगों को यही समझना है कि अगर आप ये चाहते हैं कि आपको मंथली इनकम पाना है अपने पैसे पे, तो आप क्या कीजिए, इस पैसे को वहां पे रख दीजिए, वहां से आपको मंथली इनकम होगा, आपको कुछ नहीं चाहिए, आपको मंथली इनकम होते रहेगा दोस्तों। पांच साल बाद उसे एक्सटेंड भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको इसके बारे में अगर डिटेल में वीडियो चाहिए दोस्तों कि कैसे इसे ओपन किया जाता है, क्या प्रोसेस ओपन करने का, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, मैं उस पर भी वीडियो आप लोगों के लिए बना दूंगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया, अगर आप लोग पोस्ट ऑफिस का जो ये स्कीम है मंथली स्कीम, अगर इसके बारे में थोड़ा बहुत जानकारी ली है दोस्तों, अगर आपको थोड़ा बहुत इसके बारे में इंफॉर्मेशन पता चला है तो वीडियो को अभी के अभी लाइक कीजिए। और अगर आपका कोई दोस्त है तो दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, दोस्त होते हैं शेयर करने के लिए ही, आप यहाँ पे शेयर बटन दबाइए और उसे व्हाट्सएप में सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों को इस स्कीम के बारे में पता चल सके। बहुत ही ये ट्रस्टेड है दोस्तों और ये गवर्नमेंट बॉडी का है, ये तो कोई भी रिस्क यहाँ पे नहीं है, रिस्क फ्री है। यानी कि जो मैंने आप लोगों को कैलकुलेट करके बताया ना उतना आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे कोई भी कम ज्यादा मार्केट कहीं पे चला जाए, कोरोना महामारी आ जाए, कुछ हो जाए, ये कहीं भी कुछ नहीं होगा दोस्तों, ये रिस्क फ्री होता है, ठीक है।
तो अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बेशक आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं। I hope आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा दोस्तों। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को अभी कभी जरूर लाइक कर दीजिएगा। आज के लिए इतना दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.